हेलो एवरीवन असलाम लेकुम वेलकम बैक टुरुबैक डिलाइट्स फ्रेंड्स टुडे इस दे 15 बेकिंग क्लास और आज में आपके साथ शेयर करेंगे ड्राइ केक के रिए तो चली शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए वाइट फ्लॉर मैदा ह हम यहां पे लेंगे 110 ग्राम मैदा मैं सारी इंगेडियेंट्स लिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी आप वहां से जाके चेक आउट कर लीजिएगा और इसमें हम एड करेंगे बेकिंग पॉडर इसे हमें दो से तीन बार इसे आपको अच्छे तरीके स कर लेना है ताकि इसमें लंप सना पड़े उसके बाद हम यहां पे लेंगे 3 4th कप सुगर इसे भी हमें पॉडर शुगर बना लेना है आप इसे ग्रैंडिंग जार में डाल के और इसे पॉडर बना ले और इसे स्ट्रेंड कर लें ताकि बिलकुल बारीक हो जाए और उसके और इसमें थोड़ा थोड़ा करके पॉडर शुगर एट करेंगे दो से तीन बैचेज में और अब इसके बाद हम एड़ करेंगे एक योग अंडे की जार में जर्दी को एड़ कर देंगे इसमें और वन टीजपून वनीला इसेंस और अच्छे से बीट करेंगे ताकि यह फ्रॉथ ही हो जाए और यह बिल्कुल परफेक्ट बीट हो गया है अब हम इसे स्टेश पे टू टेबली स्पून और एड़ करेंगे रिफाइन और और इसे एक मिनिट के लिए और बीट कर लेंगे और इसमें हम ड्राइ इंग्रेडियंट्स एड़ कर देंगे मैदा और बेकिंग पॉडर को अच्छे से इसे स्पैचुला के हल्प से मिक्स करना है थोड़ थोड़ डालती हुए कट एंड फोल्ड मेथट से जैसे कि हम कर रहे हैं अब इसे किसी भी केक मोल्ड में इसे डाल देंगे और इसके ऊपर हम एड करेंगे ड्राइ फ्रूट्स जो भी आपको पसंद हो रिस्ता वदाम काजु जो आपको पसंद हो आप एड कर सकते हैं इसे अच्छे तरीके से चालो तरफ डाल देना है और इसके बाद हम इसे बेक करेंगे प्रीहिटेड ओविन में 25 मिनिट्स के लिए कन्वेक्शन मोड पे 180 डिग्री सेल्सियस पे और यह देखिए बिल्कुल परफेक्ट बेक हो गया है तो चलिए अब इसे हम डिमोल्ड करते हैं और बटर पेपर को रिमूब कर देंगे यह देखिए कितने स्पंजी और कितना जबदस्त हमारे ड्राइक बन के तयार हो गया है यह बहुत ज्यादा डिलिशियस बहुत टेस्टी केक बनता है अब एक बर इस मेधर से ज़रूर ट्राइक करें बहुत जबदस्त बहुत टेस्टी केक बनता है अगर आपको एक लिस्ट चाहिए तो आप मुझे कमेंट से समय कमेंट करके बताइए अगर आपको चाहिए तो मैं उसका वीडियो जरूर बनाओंगी I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कमेंट शियर और सबस्क्राइब करना बिलकुल ना भूले फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तब तक के लिए बाबाय टेक कियर अल्ला हाफीज स्टे ट्यून